सुप्रभात छात्रों, आशा से भवता भवती नाम च कुशलम अस्ति। मम नाम नीलम शर्मा अस्ति। अहं भवतः संस्कृते अध्यापिका अस्ति। अद्य अस्माकं कक्षा आरभ्य अहम् एकः श्लोकः प्रस्तुत करोमि, कृपया शृण्वन्तु। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै नमस्तस्यै नारायणे नमोऽस्तु ते। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै नमस्तस्यै नारायणे नमोऽस्तु ते। धन्यवाद। अहम अस्माकं कक्षा आरंभ। आइए अब आपके पाठ के पाठ एक से लेकर और पाठ चार तक की पुनरावृत्ति हम कर लेते हैं। आप निकालेंगे पेज नंबर फिफ्टी वन। पहला है आपका अधोदत्ते पदानाम वर्णम विच्छदम कुरुतः। निम्नलिखित शब्दों का वर्ण विन्यास कीजिए। लेखनी तो आप क्या लिखेंगे? ल जमा ए जमा ख जमा अ जमा न जमा ई, तो ले ख अ नी, लेखनी। गृहिणी, ग जमा री जमा ह जमा अ जमा अण जमा ई, तो गृ ह अ णी। पुस्तक, प जमा उ जमा स जमा त जमा अ जमा क और जमा अ, पु स त अ क म, पुस्तकम। नास्तिक, ना जमा आ जमा सा जमा ता जमा ई जमा क जमा अ, न अ स त ई क, नास्तिक। मैं आपको इसकी पीडीएफ भी दे दूंगी, ठीक है, आप ये कर लीजिए। रिक्त स्थानी उचित है सर्वनाम लिखत। आप पहले में लिखेंगे तौ बालकौ गच्छतः। सेकंड आएगा आपका सह बालिका क्रीडतः। क्रीडतः आप पीछे से क्रिया देखेंगे कि कौन सी क्रिया लग रही है। एते फले स्तः। फोर्थ है आपका बालिके नृत्य, तो क्या आएगा? ते बालकाः पठन्ति, ते बालकाः पठन्ति। सिक्स्थ आएगा एते पुस्तके पठतः। कृतापदे रिक्त स्थानी पूरे, यानी कि रिक्त स्थान में कृतापद भरना है। हस्तः तो युवाम त्वं क्रीडसि।
आप क्या देखेंगे? क्रिया। यूयम गच्छतः, युवाम धावत, त्वम गायसी, मध्यम पुरुष है, ये भी मध्यम पुरुष है। यूयम पश्यतः, ये भी मध्यम पुरुष है। युवाम स्मर्थः, ठीक है। फोर्थ है आपका रिक्त स्थानानि पूर्यते। जैसे पठ जमा आमी तो पठामी, इसी तरह लिखाव है तो लिख जमा आवह, क्रीड जमा आमह। अब इधर है आ गया आपका धातु लिखना है आपको। हसाव दे रखा है तो हसाव क्या है हमारा? हस धातु, तो हस जमा आवह। धावामी दे रखा है तो धाव जमा आमी, धावामी। पठाम दे रखा है तो पठ जमा आमह, पठामह। ठीक है। प्रश्न नंबर पांच है आपका अनुवादम कृतः। वह लिखती है, वह लिखती है तो क्या है वो? स्त्रीलिंग है। तो यहाँ पर प्रथम पुरुष की बात हो रही है तो वह लिखती है, वह का क्या आ जाएगा? सा लिखती है तो लिखती, सा लिखती। वह दोनों दौड़ते हैं, वह दोनों की बात हो रही है तो तौ धावता, द्विवचन की क्रिया लग जाएगी और हमारा कर्ता भी द्विवचन में परिवर्तित हो जाएगा। तुम पढ़ते हो, त्वम पठसी। तुम पढ़ते हो, त्वम पठसी। तुम का त्वम पढ़ते हो, पठसी मध्यम पुरुष है। और तुम सब खेलते हो, यूयम क्रीडित। तुम सब खेलते हो, तुम सब बहुवचन आ गया। मैं तैरता हूं, मैं, ये हमारा क्या आ गया? उत्तम पुरुष, क्योंकि यहाँ पर वो खुद के बारे में बात कर रहा है, तो अहम तरामी। हम दोनों लिखते हैं, हम दोनों उत्तम पुरुष है, हम दोनों का क्या हो जाएगा? आवाम लिखावह। उत्तम पुरुष का द्विवचन है, आवाम लिखावह। तो आपकी ये पुनरावृत्ति एक हम पूर्ण कर चुके हैं, एक बार फिर से देख लेंगे आप, और मैं आपको इसकी पीडीएफ भी बनाकर अपलोड कर दूंगी आपके स्कूल ऐप पर। की पुनरावृत्ति कर चुके हैं, तो अब हम आपके जो शब्द रूप हैं वो पढ़ लेते हैं और उसके बाद थोड़े से आपके धातु रूप पढ़ लेते हैं। ठीक है, आइए, ये है आपके शब्द रूप जो है आपके पेज नंबर 122 पर। ठीक है, ये है अकारांत पुल्लिंग बालक शब्द, यानी कि अकारांत शब्द हमारे वो शब्द होते हैं जिनकी समाप्ति हमारी आ के स्वर पर, आ पर होती है। ठीक है, जैसे बालकः, आ पर इसकी समाप्ति हो रही है।
बालकम। जब हम माँ पढ़ रहे हैं तो हमारी माँ की समाप्ति किस पर हो रही है? आ पर। ठीक? तो ये हमारे बालक के शब्द रूप। शब्द रूप के बारे में मैं आपको पहली कक्षाओं में भी बहुत सी बार बता चुकी हूँ। अब एक बार हम इसे सिर्फ़ पढ़ते हैं। और आप इन बालक शब्द को अपनी नोटबुक में कर लेंगे। इसमें मैंने आपको पहले बताया था कि हमारी विभक्तियाँ होती हैं और वचन होते हैं तीनों ही अलग अलग वचनों में, जैसे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। इसमें आठ विभक्ति होती हैं। जो हमारी संबोधन विभक्ति होती है वो हमारी बिल्कुल सेम प्रथमा विभक्ति की तरह होती है। जब मैंने आपको कारक पढ़ाए थे, कारक जब मैं आपको आगे पढ़ाऊँगी तो आपको उसमें समझ में आएगा कि विभक्ति क्या होती है। हम पढ़ लेते हैं प्रथमा, बालकः बालकौ बालकः, द्वितीया बालकम बालकौ बालकान, तृतीया बालकेन बालकाभ्याम बालकै, चतुर्थी बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्य, पंचमी बालकात् बालकाभ्याम बालकभ्य, षष्ठी बालकस्य बालकौ बालकानां, सप्तमी बालके बालकौ बालकेषु। संबोधन हे बालक, सॉरी हे बालक, हे बालकौ, हे बालका। संबोधन का हम प्रयोग जब हमें कोई बुलाना होता है तब हम संबोधन का प्रयोग करते हैं। ठीक है, हम शब्द रूप पढ़ चुके हैं। अब हम आपके कर लेते हैं धातु रूप। आइए, ये है आपके धातु रूपानी। हम शब्द रूप का पहले भी आपका चैप्टर पढ़ चुके हैं और धातु रूप का भी हम आपका चैप्टर पढ़ चुके हैं, है ना। मैंने आपको धातु रूप समझाया था कि धातु रूप किसे कहते हैं। क्रिया को ही हम संस्कृत भाषा में धातु रूप के नाम से जानते हैं और मैंने आपको एग्जाम्पल के साथ साथ बताया भी था। तो हमने क्या पढ़े थे, हमने सिर्फ उसके लट लकार पढ़े थे, लेकिन आप यहाँ पर क्या पढ़ोगे, आप यहाँ पर उसके पांचों लकार पढ़ोगे, यानी कि लट लकार, लृट लकार और लंग लकार, आगे आपका लोट लकार और विधिलिंग लकार। आइए, इसमें मैंने आपको बताया था तीन पुरुष होते हैं, तीन ही वचन होते हैं और उन वचनों के अनुसार ही धातुओं का प्रयोग किया जाता है। प्रत्यय लगाकर प्रथम पुरुषः पठति पठतः पठन्ति, मध्यम पुरुष पठसि पठतः पठत, उत्तम पुरुष पठामि पठावः पठामः। लृट लकार यानी भविष्य काल, लृट लकार को हम हिंदी में भविष्य काल कहते हैं।
प्रथम पुरुष पठिष्यति, पठिष्यतः, पठिष्यन्ति। मध्यम पुरुष पठिष्यसि, पठिष्यथ, पठिष्यत। उत्तम पुरुष पठिष्यामि, पठिष्यावः, पठिष्यामः। लंग लकार भूतकाल। भूतकाल को संस्कृत भाषा में लंग लकार के नाम से जाते हैं, यानी कि इन जो ये धातु हैं इनका प्रयोग हम भूतकाल की क्रिया में करते हैं। प्रथम पुरुष अपठत, अपठताम, अपठन। मध्यम पुरुष अपठ, अपठतम, अपठत। उत्तम पुरुष अपठम, अपठाव, अपठाम। आगे है आपका लोट लकार। लोट लकार का प्रयोग हम तब करते हैं जब हमें किसी से आज्ञा लेनी होती है, हमें कुछ आदेश देना होता है। प्रथम पुरुष, इसमें हम इन धातुओं का प्रयोग करते हैं। पठतु पठताम पठंतु, पठः पठतम पठत, पठानी पठाव पठाम। विधिलिंग लकार इच्छा अर्थक या चाहिए के अर्थ में, जब हमारी कोई इच्छा होती है या हमें कुछ चाहिए होता है तब हम इनका प्रयोग करते हैं। कौन से लकार का? विधिलिंग लकार का। प्रथम पुरुष पठेत पठेताम पठेयु, मध्यम पुरुष पठे पठेतम पठेत, उत्तम पुरुष पठेयम पठेव पठेम। उसी तरह आपके ये सारे धातु हस, क्रीड, क्रीड, लिख आदि धातु रूप पठ रूप के अनुसार ही चलते हैं। आप ये पठ धातु रूप भी अपनी उत्तर पुस्तिका में कर लेंगे।